हेलो बच्चों, आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है diffusion and osmosis. Class twelfth में solution चैप्टर में एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी का फोर्थ पार्ट है ऑस्मोटिक प्रेशर। ऑस्मोटिक प्रेशर इस टॉपिक को समझने के लिए you must know about the osmosis. Osmosis क्या होता है इसे जानना जरूरी है, और osmosis आपको तभी समझ में आएगा जब आप diffusion को समझेंगे। तो आज हम डिफरेंस डिस्कस करने वाले हैं बिटवीन Diffusion And Osmosis. वैसे diffusion, विसरण, ये टर्म आपने इलेवेंथ में गैसेस स्टेट में पढ़ रखा है, सुन रखा है, ग्राहम्स लॉ ऑफ diffusion. तो खैर वहां पर लॉ था, वो एक अलग कहानी थी, यहां पर हमको थ्योरी पढ़ना है। और वैसे भी ऑस्मोटिक प्रेशर solution चैप्टर का पढ़ने के लिए आपको बेसिकली समझना है osmosis. तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और आप यदि वीडियो में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि आपको मेरे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो diffusion और osmosis के डिफरेंस मैंने यहां पर लिख रखे हैं, ये कुछ डिफरेंस है, दो सेक्शन बना रखा है मैंने। इस डिफरेंस को समझने के पहले या डिक्टेट करने के पहले मैं आपको diffusion और osmosis को एक एग्जाम्पल के हेल्प से एक्सप्लेन कर देता हूं, और आपको फिर ये डिफरेंस याद नहीं करना है, आपको लर्न करना है जो मैं एग्जाम्पल बताऊंगा, क्योंकि वही एग्जाम्पल आप बेस लेकर diffusion और osmosis का डेफिनेशन लर्न करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पेन कॉपी ले लें, मैं लास्ट में डिफरेंस को डिक्टेट करने वाला हूं, आप उसे सुनने वाले हैं और खुद से लिखने वाले हैं, ठीक है। यहां से कॉपी नहीं करेंगे, आप खुद से लिखेंगे। वीडियो को पॉज करिएगा, खुद से लिखिएगा। तो diffusion क्या होता है, तो इसे मैं एक बार एक्सप्लेन करता हूं। सपोज आपका एक रूम है, ठीक है, इस रूम में मैं कॉर्नर पे यदि एक अगरबत्ती जला दूं तो इस अगरबत्ती के जो गैस मॉलिक्यूल्स हैं उसका जो स्मेल है वो पूरे रूम में स्प्रेड हो जाएगा, फैल जाएगा। बहुत कॉमन सेंस आपको पता है, ठीक है। ये गैस के मॉलिक्यूल्स जो अगरबत्ती का जो धुआं है वो इसीलिए फैल रहा है क्योंकि दूसरे कॉर्नर पे इस धुएं का कंसंट्रेशन कम है, क्वांटिटी कम है। तो ये धुआं कहां से कहां तक जा रहा है, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन पे जा रहा है। मतलब कुल मिला के एयर और अगरबत्ती के जो गैस मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच में क्या हो रही है, इंटरमिक्सिंग हो रही है, ठीक है। लेकिन जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं अगरबत्ती के, वो एक्चुअली में स्प्रेड हो रहे हैं, फैल रहे हैं। चलिए दूसरा एग्जांपल देखो। सपोज आपके पास में एक ग्लास में वाटर है और उसमें आप वन ड्रॉप लेमन जूस डाल दो, क्या होगा? ये लेमन जूस जो है वो पूरे वाटर में स्प्रेड हो जाएगा, फैल जाएगा, है कि नहीं? सिंपल। यही तो diffusion है। इसको हम इजी वर्ड्स में फैलना कह देते हैं और अच्छे टर्म्स में यदि बात कहें तो इट इज कॉल्ड diffusion, ठीक है। एक और मैं बात कहता हूं, चलिए एक और एग्जांपल सुन लेना आप सब। हम जैसे हम टीचर्स हैं, ब्लैक बोर्ड में पढ़ाते हैं, तो सपोज ये ब्लैक बोर्ड है और मैं यहाँ पर चौक से या पेंसिल से लिखता हूं, तो क्या हो रहा होगा, ये जो मेरा चौक है उसके जो पार्टिकल्स हैं वो ब्लैक बोर्ड में स्टिक हो रहे हैं, ब्लैक बोर्ड में फैल रहे हैं, ऐसा भी बोल सकते हो। क्लियर है कि नहीं है? चलिए, तो मैं तीन एग्जाम्पल जो बोला हूं ये सभी एग्जाम्पल diffusion के हैं। आपको एग्जाम्पल लर्न करना है लेकिन डेफिनेशन आप एग्जाम्पल के हेल्प से कहने वाले हैं। देखो क्या होगा, फर्स्ट एग्जाम्पल में मैंने गैस फेस लिया था, सेकेंड एग्जाम्पल में मैंने लिक्विड फेस लिया और थर्ड एग्जाम्पल में मैंने सॉलिड फेस लिया। ब्लैक बोर्ड और चौक दोनों सॉलिड है, ठीक है। यहां पर गैस के मॉलिक्यूल फैल रहे हैं, डिफ्यूज हो रहे हैं, यहां पर लेमन जूस डिफ्यूज हो रहा है और यहां पर चौक के मॉलिक्यूल्स डिफ्यूज हो रहे हैं। तो आपको ये समझ में आ रहा होगा कि diffusion सबसे ज्यादा कहां हो रहा है। बहुत सिंपल, कहां हो रहा है? गैस में। यहां पर diffusion बहुत कम हो रहा है, इसमें इनके बीच में हो रहा है, ठीक है। चलो अब इसका डेफिनेशन सुन लो। तो मैं अभी तक जो बोला उसमें ये हो गया कि these three examples are of diffusion. Diffusion किन में होता है? तो सभी में होता है, लिक्विड, सॉलिड और गैस में होता है। चलो अब diffusion का रीजन सुनो, आखिर आखिर ये गैस के मॉलिक्यूल्स पूरे रूम में क्यों स्प्रेड हो रहे हैं, तो सुनोगे ध्यान से। यहां पर जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं, जो अगरबत्ती का जो धुआं है उसी को मैं गैस मॉलिक्यूल्स बोल रहा हूं। अगरबत्ती के जस्ट पास में वहां पर क्या होगा, उसका कंसंट्रेशन ज्यादा होगा। और रूम के दूसरे कोने में क्या अगरबत्ती का धुआं पहले से ही पहुंच गया है क्या? नहीं, स्टार्टिंग में तो नहीं पहुंचा है। तो वहां पर आप क्या बोलोगे, लो कंसंट्रेशन बोलोगे कि नहीं? तो गैस के मॉलिक्यूल्स का हाई कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की ओर स्प्रेड होना, जाना ही diffusion कहलाता है। ठीक है, मैं एक बार बोलता हूं, इंग्लिश में बोलता हूं, the net movement of the solute molecules. अब यहां पर सॉल्यूट बोल दिया मैं, गैस के मॉलिक्यूल्स को क्या बोल दिया? Solute. Solute molecules from higher concentration to lower concentration is called diffusion. ठीक है, क्लियर हो गया। <clears throat> अच्छा, diffusion कब तक होगा? जब तक कि ये कंसंट्रेशन सेम ना हो जाए। ठीक है, एक और इंपॉर्टेंट बात सुन लेना, diffusion में, diffusion में सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों का इंटरमिक्सिंग होता है, दोनों ट्रेवल करते हैं, दोनों मिक्स होते हैं। जैसे यहां पर लेमन जूस है, लेमन जूस पूरे वाटर में फैल रहा है, तो क्या वाटर मॉलिक्यूल भी फैल नहीं रहे हैं क्या? बिल्कुल फैल रहे हैं, क्योंकि यहां पर कोई, कोई ऐसा पार्टीशन है क्या, कोई दीवार है जो इनको रोके? नहीं, तो दोनों एक दूसरे में इंटरमिक्स होते हैं। चलिए अब osmosis समझ लेते हैं। osmosis को आपको बिल्कुल ध्यान से सुन लो एक बार, एग्जाम्पल आसानी से समझ में आ जाएगा, आपको पता ही है एग्जाम्पल। सपोज मेरे पास में वाटर है, ठीक है, और आपने किशमिश तो देखा होगा, खूब खाते हैं किशमिश, तो ये किशमिश का एक, अ, किस, एक किशमिश मैंने डाल दिया वाटर में। कुछ समय के बाद आप क्या ऑब्जर्व करोगे कि वो फूल जाएगा, उसमें स्वेलिंग आ जाएगी, फूल जाएगा। क्यों फूला होगा? तो आप बोलोगे सर वाटर के मॉलिक्यूल जो हैं वो किशमिश के अंदर घुस गए। अब खुद सोचो वाटर में कंसंट्रेशन क्या है? लो कंसंट्रेशन है कि नहीं है? लो कंसंट्रेशन का मतलब वाटर तो प्योर है ना भाई, तो वाटर का कंसंट्रेशन लो है। और वाटर के मॉलिक्यूल्स कहां चले गए? किशमिश के अंदर। किशमिश के अंदर क्या है? किशमिश का रस है जिसका कंसंट्रेशन ज्यादा है। तो यहां पर एक्चुअली में क्या हुआ होगा, वाटर के मॉलिक्यूल जो कि है लो कंसंट्रेशन का किशमिश के अंदर एंटर करना ही osmosis कहलाता है। अभी आप इसको डेफिनेशन वाइज बोलो तो क्या बोलोगे? The movement of the solute particle, ये, ये क्या था? वाटर, और वाटर क्या है? सॉल्वेंट। सॉरी मैं सॉल्यूट कह रहा था, solvent. The movement of the solvent particles from low concentration to high concentration is called osmosis. Clear हो गया डेफिनेशन। अच्छा, इसमें आप समझना, osmosis ओनली लिक्विड फेस में होता है। जो एग्जाम्पल बोला उसको लर्न कर लो तो आपको ये याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। <clears throat> osmosis liquid phase में होता है, osmosis में सॉल्वेंट मॉलिक्यूल मूव होते हैं, वाटर वाला केस याद रख लो। कहां से कहां मूव होता है, तो लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन। कंसंट्रेशन मैं किसका ले रहा हूं, सॉल्यूट का लेते हैं ना भाई, solution पढ़ते हैं तो solution में एक्चुअली कंसंट्रेशन की जब बात हो रही है तो वो होता है एक्चुअली में सॉल्यूट का। ठीक है, एक लास्ट बात सुन लो, फिर हम जो लिखे थे डेफिनेशन उसको पढ़ने वाले हैं। लास्ट बात यह है कि यहां पर आप खुद सोचो, जब वाटर एंटर कर रहा है किसमें, किशमिश के अंदर, तो किशमिश का जो ऊपर वाला लेयर है वो एक बाउंड्री का काम कर रहा है। ठीक है, ये बाउंड्री हो गया, बाउंड्री के अंदर ही तो जा रहा है। <clears throat> Boundary बोलने का मतलब ये है, आप यहां देखो, क्या अगरबत्ती के मॉलिक्यूल्स एयर में फैल रहे हैं तो क्या कोई वहां पर बाउंडेशन है, क्या कोई वॉल है जो उनको रोक रहा है? नहीं, यहां पर वाटर के मॉलिक्यूल्स को किशमिश के अंदर घुसने के लिए किशमिश का बाहरी लेयर उसको रोक रहा है। ठीक है, मतलब वहां पर रोक, रोक रहा है, मतलब वहां पर एक पार्टीशन है। ठीक है, चलिए अब मैं आपको जो एग्जाम्पल बोला है आप उसको दिमाग में रखो और पेन कॉपी लेकर ये डिफरेंस लिखें। फर्स्ट डिफरेंस diffusion और osmosis में क्या होता है, diffusion क्या होता है, the net movement of the solute particles, solute के पार्टिकल्स का movement from its higher concentration to lower concentration is called diffusion. अगरबत्ती का धुआं ज्यादा कंसंट्रेटेड है वो फैल रहा है, इसीलिए मैंने कहा दिया हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन पे। Osmosis इसका जस्ट अपोजिट, ठीक है, the movement of the solvent particles, water के मॉलिक्यूल्स एंटर कर रहे थे इसलिए solvent, solvent particles from lower concentration to higher concentration of solute through semi permeable membrane. ये लर्न कर लो आप, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, इसको हिंदी में बोलते हैं अर्ध पारगम्य झिल्ली। एक प्रकार का मेम्ब्रेन होता है, इसी मेम्ब्रेन से तो वाटर मॉलिक्यूल एंटर किया, किसमें, किसमिस के अंदर। क्लियर हो गया। चलिए अब अगला एग्जांपल, अ, अगला डिफरेंस देख लो। It does not require semi permeable membrane. किसके में, diffusion में किसी मेम्ब्रेन की जरूरत नहीं पड़ती है, किसी झिल्ली की जरूरत नहीं पड़ती है, जबकि osmosis में it requires SPM. SPM मैंने किसे बोल दिया, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। ये वो मेम्ब्रेन होता है जो सॉल्वेंट के पार्टिकल्स जहां से गुजर सकते हैं, पास हो सकते हैं। ठीक है, थर्ड डिफरेंस देखें, diffusion जो होता है वो सॉलिड, लिक्विड और गैस सभी में होता है, जबकि osmosis only occurs in liquid phase. ठीक है, बोल दिया मैंने, बस आप एग्जाम्पल याद कर लो, डेफिनेशन याद करने की जरूरत नहीं है।
Fourth, in diffusion there are intermixing of solvent और सॉल्यूट पार्टिकल्स। ठीक है, मैंने बता दिया diffusion में सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों इंटरमिक्स होते हैं, जबकि osmosis में खुद बोलो केवल कौन मूव हो रहा है, सॉल्वेंट पार्टिकल्स मूव होते हैं। ठीक है, किशमिश वाला एग्जाम्पल यदि याद रखोगे तो क्या किशमिश के अंदर से उसका जूस बाहर आ जाता है? नहीं, फूलता है ना किशमिश, मतलब वाटर एंटर कर रहा है। ठीक है, लास्ट में मैंने एग्जाम्पल लिख दिया जो समझाया है, diffusion of lemon juice in water. वैसे तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, तो ये याद रखना। स्वेलिंग ऑफ रेजिन्स, रेजिन्स वही किशमिश होता है इन वाटर। ठीक है, सो आई होप ये समझ में आ गया होगा। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।